सकल घरेलू उत्पाद, Gross Domestic Product, GDP किसी वित्य वर्ष में प्रत्तेक शेत्र, शेत्रक की अंतिम वस्तूं और सेवाओं के मूल्य का योग उस देश की कुल उत्पादन को दर्शाता है ये सभी उत्पादन देश की सीमा के भीतर हुए हैं अर्थात एक वर्ष में किसी देश में उत्पादित, कुल अंतिम वस्तूं एवं सेवाओं के मूल्यों के योग को ही सकल घरेलू उत्पाद कहा जाता है घरेलू अर्थात देश के भीतर सकल घरेलू उत्पात की गड़ना का कार्य केंद्र सरकार के सांखिकी मंत्राले द्वारा किया जाता है यह मंत्राले केंद्र एवं राज्यों के विभिन सरकारी विभागों की सहायता से अंतिम वस्थुवों एवं सेवाओं की कुल संख्या और उनके मुल्यों से संबंधित सुचनाय एकत्रित करता है और इनकी सहायता से सकल घरेलु उतपाद GDP ज्यात किया जाता है 36 गर्ड राज्य का सकल घरेलु उतपाद करोड रुपे में 36 गड का सकल घरेलू उत्पाद आधार वर्ष 2004-05 इस्तिर मूल्यों पर उपर्योगत रेखाचित्र से स्पस्ठ है कि वर्ष 2004-05 एवं वर्ष 2013-14 की अवधी में 36 गड राज्य के सकल घरेलू उत्पाद की प्रवित्ति बढ़ने की है गैर भुकतान क्रियाओं की समझ एवं महत्व हम पूरू में पढ़ चुके हैं कि सकल घरेलू उत्पाद की गड़ना करते समय अंतिम उत्पाद के मूल्य को ही लिया जाता है जिस मूले पर वे खरीदी या बेची जाती है उसी के आधार परवस्तूं एवं सेवाओं के मूल्य की गड़ना की जाती है हम अपने जीवन में बहुत से ऐसे कारे करते हैं जिसके लिए कोई कीमत प्रदान नहीं की जाती है पर ये कारे हमारे जीवन के लिए बहुत महत्वपूर होते हैं स्पर्ष्ठ है कि ऐसे कारे जो बेचे या खरीदे नहीं जाते और जिनके लिए मुद्रा का भुकतान नहीं किया जाता उन्हें सकल घरेलू उत्पात के गड़ना करते समय शामिल नहीं किया जाता क्यूंकि ये गैर भुकतान क्रियाएं हैं इससे सकल घरेलू उत्पात वास् भले ही आर्थिक शेत्र में ना हो फिर भी इनका एक विशेश महत्तो है ऐसे ही कारियों से हमारा परिवार एवं समात चलता है इन में से अधिकांश कारे महिलाओं द्वारा किये जाते हैं इन कारियों के लिए उन्हें पारिश्रमिक प्रदान नहीं किया जाता है जैसे घर मे खाना बनाना बच्चों के देख भाल करना आधी